क्या आपको भी एलर्जी की दिक्कत परेशानी है? गले में बार बार बलगम बनता है, छींकें आती हैं, बहुत ज़्यादा गले में इरिटेशन होता है, कई बार आपको बहुत ज़्यादा छींकें आने के साथ में आपको नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, आंखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम है तो आज के इस video में मैं आपको तीन Medicines बताने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप एलर्जी, जिनको भी एलर्जी के लक्षण हैं, किसी भी प्रकार की एलर्जी से जो लोग परेशान हैं, जो लोग एंटी एलर्जिक Medicines जैसे सिट्राजिन, मॉन्टेल्यूकास्ट की टैबलेट्स प्रतिदिन खा खा कर परेशान हैं और उनको कोई रिलीफ नहीं है, बहुत ज़्यादा हताश परेशान हो चुके हैं, तो उन सभी लोगों को मेरा ये video पूरा ज़रूर देखना चाहिए। हो सके तो इस video को अपने दोस्तों को, फैमिली मेम्बर्स को सोशल मीडिया पे ज़रूर अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करना चाहिए, क्योंकि इस video से कई लोगों की एलर्जी की जो दिक्कत परेशानी होती है, बरसों सालों से जो उनको दिक्कत परेशानी होती है, वो दिक्कत परेशानी सॉल्व हो जाएगी। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम Dr. Sahaj Joshi है। मैं आप सभी को इस video में बताऊंगा एलर्जी को ठीक करने के कुछ उपाय। रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से कि video को बिना स्किप करे हुए पूरा एंड तक ज़रूर देखना, तभी आप इस एलर्जी की प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे। सो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर, मेरे चैनल पर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है, मेरी video को आप सोशल मीडिया में पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे इस video को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल बटन को अवश्य प्रेस कीजिएगा, ताकि आपको इसी प्रकार के हेल्थ रिलेटेड इंफॉर्मेटिव वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें और आप मेरे से जुड़ पाएँ। सो फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा, एलर्जी के लिए आपको लेना चाहिए Justicia 30। बार बार आपको जुकाम खांसी होता है, रिकरेंट कोल्ड कफ होता है, इम्यूनिटी कम होने से बार बार जुकाम खांसी हो रहा है, जिनको छींकें बार बार आती हैं, नाक से पानी आता है, जिनको एलर्जी के लक्षण, जिनको बलगम बहुत ज़्यादा बनता है, अगर आपको भी अभी ये दिक्कत शुरू हुई है, एक्यूट प्रॉब्लम है, हाल फिलहाल में अभी आपको परेशानी शुरू हुई है, Justicia 30 homeopathic medicine की 4 ड्रॉप्स एडल्ट के लिए और 2 बूंदें बच्चों के लिए, हाफ स्पून वाटर, आधा चम्मच पानी में डालनी है और इसको खाने से आधा घंटा पहले तीनों टाइम, सुबह दोपहर शाम आपको इस मेडिसिन को लेना है। इस मेडिसिन को रेगुलर आपको कम से कम 20 डेज तक नियम से इस्तेमाल करना है और 20 दिनों में ही आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स इस मेडिसिन को लेने के बाद मिलेंगे अगर आपका प्रॉब्लम एक्यूट है। ऐसे मरीज जिनको 2 साल, 3 साल, 4 साल से एलर्जी की प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्रॉनिक है, उनको एवरी थर्ड डे, हर तीसरे दिन, महीने में 10 बार Justicia 200 homeopathic medicine की 4 ड्रॉप्स आधे चम्मच पानी में सुबह और शाम, ध्यान रखिएगा 200 पोटेंसी की मेडिसिन को 4 ड्रॉप सुबह शाम आधे आधे चम्मच पानी में खाने से आधा घंटा पहले 5 से 6 महीने तक रेगुलर यूज़ करना है। मेडिसिन के कोई साइड इफेक्ट नहीं है। एलर्जी के केसेस में, कोल्ड कफ के केसेस में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। दूसरी मेडिसिन जो आपको लेनी है वो है हिस्टामिनम 30। स्पेसिफिक मेडिसिन है ऐसे लोगों के लिए, एलर्जी के लिए जो लोग अंग्रेजी गोलियों का सहारा जो लोग रहते हैं प्रतिदिन, जैसे cetirizine, montelukast tablet, anti allergic treatment चाहे आपने कोई भी ले ला, ले लिया हो, एलोपैथिक, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी, होम रेमेडी सब कुछ आपने यूज़ कर कर देख लिया हो, फिर भी आपको कोई रिलीफ नहीं मिला हो, तो एक बार ज़रूर homeopathic medicine हिस्टामिनम 30 की 4 ड्रॉप्स एडल्ट्स के लिए आधे चम्मच पानी में खाने से आधा घंटा पहले सुबह, दोपहर, शाम टीडीएस थ्राइस डेली इस्तेमाल कर कर ज़रूर देखना चाहिए। इस मेडिसिन से अगर आपको 20 दिन रेगुलर यूज़ करने से आराम होता है, आपके प्रॉब्लम में रिलीफ आपको मिलता है, तो इस मेडिसिन को आप हिस्टामिनम 30 को प्रोलॉन्ग्ड लंबे समय तक भी इस्तेमाल कर सकते हो। मेडिसिन के कोई साइड इफेक्ट नहीं है। थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट मेडिसिन मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा। पर्सनली मैं खुद भी अपने क्लिनिक में टफ से टफ मल्टीपल चीज़ों से एलर्जी से रिलेटेड केसेस में पेशेंट को प्रिस्क्राइब करता हूं। एच एस एल बासठ साल पुरानी होम्योपैथिक कंपनी का प्रोडक्ट ड्रॉक्स 30 पेनिसिलिन ड्रॉप्स बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, हाईली रिकमेंड homeopathic medicine है। एलर्जी से रिलेटेड केसेस के लिए इस मेडिसिन को हर उम्र का व्यक्ति यूज़ कर सकता है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ट्रस्टेड होम्योपैथिक कंपनी का बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है। इस मेडिसिन को आप 50 एम एल पानी में, एक चौथाई कप पानी में ड्रॉक्स 30 homeopathic medicine की, ध्यान से सुनिएगा मेरी इस बात को, 50 एम एल एक चौथाई कप लगभग पानी में ड्रॉक्स 30 homeopathic medicine की 20 बूंदे एडल्ट्स के लिए, वयस्क, वयस्क के लिए 20 ड्रॉप्स, बच्चों के लिए 10 बूंदे, सुबह दोपहर शाम खाने से अप्रॉक्स आधा घंटा पहले मल्टीपल चीज़ों से एलर्जी से रिलेटेड टफ से टफ केसेस में आप लोग इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। इस मेडिसिन को यूज़ करने से पहली ही डोज में आराम आ जाता है और आप इस मेडिसिन को 60 डेज तक रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। इस मेडिसिन को आप बड़ी ही आसानी से अपने घर में बैठे हैज़लैब एच एस एल कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट से ऑर्डर कर कर मंगवा सकते हैं। ऑर्डर करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने इस प्रोडक्ट का लिंक दिया है और डेफिनेटली आपको एक बार इस मेडिसिन को एलर्जी से रिलेटेड टफ से टफ केसेस में ज़रूर यूज़ कर कर देखना चाहिए और इसके रिजल्ट को एक्सपीरियंस करना चाहिए। ये कोई हैज़लैब एच एस एल कंपनी की तरफ से पेड प्रमोशन नहीं है, अच्छी homeopathic medicine है, इसलिए आप सभी लोगों को रिकमेंड कर रहा हूं कि इस मेडिसिन को आप लोग ज़रूर कम से कम इसकी 2 बॉटल्स ड्रॉक्स 30 पेनिसिलिन ड्रॉप्स की 2 बॉटल्स एज पर डोसेज जैसे मैंने आपको बताया यूज़ कर कर देखिएगा, आपको बहुत ही इफेक्टिव और अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। दोस्तों थोड़ा सा समय आप लोगों को और लूँगा और आप सभी लोगों को अवगत कराऊंगा कि एलर्जी की दिक्कत परेशानी से अगर आप लोग बहुत परेशान हैं, इसके लिए आपको ज़रूर होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेना चाहिए। एलर्जी के केसेस homeopathic medicine से 100% ठीक होते हैं, बीमारी जड़ से ख़त्म होती है। टाइम थोड़ा सा ज़रूर लगता है, थोड़ा लंबा कोर्स कम से कम 4 से 6 महीने का इस एलर्जी की प्रॉब्लम का लिए लेना पड़ता है।
इस प्रॉब-, इस एलर्जी के प्रॉब्लम के लिए लेना पड़ता है। लेकिन होम्योपैथिक मेडिसिन अगर आप क्वालिफाइड होम्योपैथ डॉक्टर को विजिट कर कर अपने लक्षणों के हिसाब से इलाज लेते हैं, डॉक्टर साहब के द्वारा दी गई मेडिसिन और बताए गए मैनेजमेंट को फॉलो करते हैं, तो विद इन अ वीक, 7 दिन में आपको एक्सीलेंट और इफेक्टिव रिजल्ट्स अगर आप डॉक्टर साहब से ट्रीटमेंट लेते हैं तो आपको मिलना शुरू हो जाते हैं। प्रॉब्लम में आपको बहुत अच्छा आराम 7 डेज़ के भीतर मिल जा, मिलने लग जाता है। हालांकि जो इस video में मैंने आपको 3 मेडिसिन रिकमेंड करी हैं, आप चाहें तो उनको भी यूज़ करके देख सकते हैं, लेकिन अगर आपके एरिया में, आपके आसपास में क्वालिफाइड होम्योपैथ डॉक्टर हैं जो एलर्जी से रिलेटेड केसेस देखते हैं, जिनको एक्सपीरियंस है एलर्जी से रिलेटेड केसेस के साथ डील करने का, अगर आप उनसे मिलकर इलाज लेते हैं, अपने लक्षणों के हिसाब से इलाज लेते हैं, तो डेफिनेटली दोस्तों अगर आप होम्योपैथ डॉक्टर से, क्वालिफाइड होम्योपैथ डॉक्टर से मिलकर इलाज लोगे तो आपकी जो एलर्जी की दिक्कत परेशानी है 100% जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आए तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना कि video आपको कैसा लगा। अगर आप ये दवाइयाँ यूज़ करते हैं तो भी आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ आप लोगों से बहुत जल्द इसी चैनल पे एक और नए इंटरेस्टिंग हेल्थ रिलेटेड video के साथ। तब तक आप सभी लोग अपना बहुत अच्छा ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ नया कुछ ना कुछ ज़रूर सीखते रहिए। Take care everyone, thanks for watching. जय श्री राम।